हेलो गाइस, एक बार आपका फिर से स्वागत है SIKHO SIKHAO चैनल पे। मैं हूं तुलसी महतो। मेरे स्क्रीन पे देख सकते हैं मैंने तीन फाइल यहाँ पे ओपन करके रखी हुई है। तीनों का अलग अलग वर्क मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले यहाँ पे एक सिग्नेचर है। अगर आपको सिर्फ सिग्नेचर चाहिए, सिर्फ और सिर्फ सिग्नेचर पीएनजी पे, यानी कि और कुछ भी ना आए, जो भी व्हाइट एरिया है वो ना आए, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा वो चीज़ मैं आपको बताऊंगा। नेक्स्ट यहाँ पे ये जो फाइल है मैं इसे एडिट करके यानी कि यहाँ से ओपन कर रहा हूँ। यहाँ पे एक फाइल ये देखिए काफ़ी मुड़ी हुई सी है और ये साइड देखिए और ये उल्टा भी है। अभी हम लोग इसे क्लीन करना सीखेंगे, इसे किस तरह से क्लीन कर सकते हैं और ये जो भी यहाँ पे डस्ट वगैरह लगा है वो सारी चीज़ें रिमूव हो जाएंगी। नेक्स्ट जो हमारा फोटो है, नेक्स्ट जो इमेज है हमारा वो ये है। ये देखिए ये वाइट के जगह थोड़ा सा पीला कलर का दिख रहा है या रेड कहें जो भी कहें, बट ये दिख तो रहा है। इसे वाइट भी हम लोग कभी करना सीख जाएंगे। चलिए मैं यहाँ से क्लोज करता हूँ और सबसे पहला है हम लोग ये जो पीला कलर का दिख रहा है इसे ही अपने ड्रैग करके Photoshop पे ओपन करते हैं और यहाँ पे लाके छोड़ देते हैं। ओके, तो हमारे पास कुछ इस प्रकार से ये ओपन होके आ जाती है। आपका सबसे पहला काम आएगा, क्योंकि अगर आप इसे प्रिंट करेंगे तो इमेज पे चले आइए, इमेज साइज, और यहां से इसे कर दीजिए ए फोर। ओके ठीक है, आपका इतना काम हो गया है। इसके नीचे यहां पे आइए लेयर पे, कंट्रोल के साथ आप प्लस बटन पे क्लिक कीजिए। ये देखिए एक नई लेयर आ जाएगी और इस लेयर को तोड़ दीजिए डबल क्लिक करके और इसे ऊपर कर दीजिए। इसे आपको व्हाइट कलर से फिल करना है, इसे आपको व्हाइट कलर से। सबसे पहले डी प्रेस कीजिएगा। डी प्रेस करने से यहां क्या होगा, ब्लैक एंड व्हाइट आ जाएगा। ठीक है, कंट्रोल के साथ डिलीट बटन, ये देखिए यहां पे व्हाइट हो गया। अब इसे आप ओपन कर लीजिए। इतना हमारा काम हो गया। कंट्रोल प्लस एल करते हैं और यहां पे ये जो लास्ट वाला है सैंपल इमेज व्हाइट पॉइंट, ठीक है, इस पे लिखा होगा, जैसे आप आइएगा यहां पे तो लिखा हुआ देखिएगा कि व्हाइट पॉइंट करके आपको दिखाई देगा और यहां पे आके एक बार क्लिक कर दीजिए। अब देखिए ये व्हाइट हमें देखने को मिल रहा है। ठीक है, ओके करते हैं। अगेन सेम ही करना है, कंट्रोल प्लस एल करेंगे और फिर से व्हाइट पॉइंट ले लेंगे और जहां आपको थोड़ा डार्क सा लगे वहां पे क्लिक कर दीजिए और ओके कर दीजिए। अब हमें क्या करना है, एम प्रेस करना है। एम से यहां पे ये रेक्टेंगल और इलिप्टिकल मार्की टूल सेलेक्ट हो जाता है। हमें रेक्टेंगल मार्की टूल सेलेक्ट करना है और इतना एरिया सेलेक्ट करने के बाद डिलीट, ठीक है, फिर इस साइड भी सेलेक्ट करना है और डिलीट। ये देखिए इस साइड भी आपको सेलेक्ट करना है और डिलीट बटन प्रेस कर दीजिए। ये देखिए बिल्कुल आपको ओरिजिनल और न्यू जैसी लगने लगी होगी, है कि नहीं? अगर ये वीडियो यहां तक अच्छी लगी हो ना तो एक लाइक तो बनता है। चलिए इसे यहां से क्लोज कर देते हैं क्योंकि आपने ये चीज तो सीख लिया। क्लोज कर देते हैं इसे यहां से। नेक्स्ट जो है हमारा वो हमारा ये फाइल है, तो इसे भी हम लोग इस तरह से ड्रैग करके लेके आएंगे और Photoshop पे ओपन कर देंगे।
तो आपका सबसे पहले काम आएगा कि अगर आप इसे प्रिंट करेंगे तो इमेज पे आएंगे, इमेज साइज, और यहाँ से सबसे पहले करना है आपको ए फोर और ओके कर दीजिए। ठीक है, इसे आपको सीधा करना है, सबसे पहले तो सीधा करना है, ये उल्टा है तो इमेज पे आएंगे और इमेज रोटेशन पे क्लिक करेंगे और 180, ये सीधा हो गया हमारा। ठीक है, सेमी प्रोसेस करना है, कंट्रोल के साथ एक लेयर बना लीजिए, ये देखिए नीचे आ गया। अगर आप पहले लॉक नहीं तोड़े होते, देखिए अगर आपने लॉक नहीं तोड़ा और कंट्रोल के साथ यहाँ पे क्लिक करेंगे तो लेयर ऊपर चली जाएगी। अगर आप पहली बार लॉक तोड़ लेते हैं, अब अगर कंट्रोल के साथ प्लस बटन करेंगे तो लेयर नीचे आएगी, कंट्रोल के साथ डिलीट बटन, तो यहाँ पे इसके नीचे ये देखिए व्हाइट आ गया है। इसी पे रहेंगे और कंट्रोल प्लस एल करेंगे। हो सकता है बहुत सारे लोगों को ये चीज़ पता होगी, कोई बात नहीं। और जो डार्क एरिया है उस पर क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, अगेन कंट्रोल प्लस एल करेंगे और जो भी डार्क एरिया है वहां पे जाके फिर से क्लिक कर देंगे। शिफ्ट कंट्रोल एल करेंगे, शिफ्ट कंट्रोल एल करने के बाद फिर से मैंने कंट्रोल प्लस एल किया और इसे ना थोड़ा सा अंदर की साइड लाएंगे, ये देखिए ज़्यादा नहीं करना है, थोड़ा कर देना, ओके। अब फिर से हमें एम प्रेस करना है और एरिया सेलेक्ट कीजिए और डिलीट कीजिए, यही चीज़ आपको करना है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे कोई ज़्यादा ही हो गया तो कोई बात नहीं, इतना सेलेक्ट करके डिलीट कर देंगे, कोई दिक्कत ना। फिर से इस साइड हम सेलेक्ट करते हैं इतना और ये डिलीट। ठीक है, अब देखिए, अब मैं जो चीज़ें आपको बता रहा हूँ, <laughs> कंट्रोल प्लस एस हो गया, कोई बात नहीं, कंट्रोल प्लस डी करना था। अब देखिए यहाँ पे कुछ एरिया हमें दिखाई दे रहा है, ई प्रेस करेंगे, ई से आपका इरेजर टूल सेलेक्ट हो जाएगा। ठीक है, मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ, किसी को आइडिया नहीं है बड़ा करने का तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पे आके यहाँ से हार्डनेस को जीरो कर लीजिए और यहाँ से साइज इंक्रीज कर सकते हैं। ये देखिए हो गया खत्म। यहाँ पे थोड़ा सा दिखा रहा है, कोई बात नहीं, इसे इस तरह से आके आपको इरेज करना है बस। ये देखिए इस तरह से इरेज कर दीजिए, थोड़ा बारीकी से, तो इस तरह से इरेज कर दीजिए। अब हो यूं रहा है कि नीचे का हमें फाइल दिखाई दे रहा है, ये देखिए, इसलिए नीचे भी हमारा वाइट है, है ना, इसलिए ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिल रही है। अब देखिए ये थोड़ा सा मैं इसे यहाँ पे कुछ इस प्रकार से कर दूं और यहाँ पे भी थोड़ा सा यहाँ पे मैं कर दे रहा हूँ। जितना बारीकी से काम करेंगे आपको उतना ही अच्छा ये वर्क होने वाला है। और नीचे वाला ऑन कर दीजिए, देखिए हो गया।
हम्म, मैं थोड़ा सा इधर कर देता हूँ और ये देखिए, हम्म, पॉइंट हट गया था। जितना आप बारीकी से काम करेंगे ना उतना काम आपका अच्छा फ्रेश होगा, क्योंकि एक वीडियो पे मैं आपको सारी चीज़ें कवर करनी होती है तो ज़्यादा डिटेल से मैं आपको बता नहीं सकता, बट आप जब वर्क कीजिएगा तो आपको ये चीज़ कहना है। तो गाइज आप देख सकते हैं हमने कुछ इस प्रकार से बना लिया है। जो हमारा नेक्स्ट है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। चलिए इसे क्लोज कर देते हैं यहाँ से, क्योंकि हमें रखना तो है नहीं। लास्ट जो है हमारा ये सिग्नेचर है, ठीक है, इसे मैं सीधे ड्रैग करके Photoshop पे लेके आ रहा हूँ। ओके, हमें सिर्फ अगर सिग्नेचर चाहिए तो ठीक है, अगर थंब भी चाहिए तो कोई बात नहीं। तो सबसे फिलहाल तो हमें सिग्नेचर ले लेता हूँ। इतना इलाका हमने सेलेक्ट किया, इमेज पे जाएंगे और क्रॉप पे क्लिक कर देंगे। अब हमारे पास सिर्फ और सिर्फ सिग्नेचर है और कोई भी चीज नहीं है। अब देखिए आपको क्या करना है, इस पे डबल क्लिक कीजिए और इंटर कर दीजिए। डब्लू आपको प्रेस करना है, डब्लू से यहां पे ये देखिए मैजिक वन टूल सेलेक्ट हो जाएगा और क्लिक कर दीजिए। शिफ्ट के साथ और एक बार आपको क्लिक करना है, जो जो एरिया का, जो जो इलाका के हैं या एरिया के हैं, जो भी के हैं, नहीं सेलेक्ट हुआ है, जैसे सेंटर पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद डिलीट कर दीजिए। अब देखिए आपको ये ब्लैंक तो दिखता होगा, लेकिन अब कहीं कहीं है, बच गया है, तो नीचे एक लेयर लेंगे और उसे ब्लैक से फिल करेंगे, ठीक है। ये देखिए अब आपको इस पे नजर आता होगा कि इसमें कितनी कमी अभी भी बची हुई है। तो सबसे पहले हम लोग ऊपर लेयर पे आ जाएंगे और शिफ्ट के साथ एक बार यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखिए दो तीन बार यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर मैं यहाँ पे जा रहा हूँ, दो तीन बार यहाँ पे भी क्लिक कर दे रहा हूँ और इस साइड भी यहाँ पे भी क्लिक कर दे रहा हूँ, इधर भी, और डिलीट अगेन करूँगा। अब यहाँ पे ये तारों के शहर में जो है इसे हम लोग इस तरह से कुछ सेलेक्ट करेंगे। ये देख लीजिए, हम्म, हाँ, ये तारों के शहर को हम लोग हटा देते हैं यहाँ से। कुछ सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, डिलीट पे क्लिक कर देना है। ये देखिए डिलीट हमारा हो गया है। फिर इसे भी हम लोग सेलेक्ट करेंगे इस तरह से और डिलीट कर देंगे। कंट्रोल प्लस एल करेंगे और इसे थोड़ा सा हम लोग इस प्रकार से, ये देखिए, और जो भी इसका कलर है उसे ले लीजिए और इस प्रकार से आप ये, ठीक है, हाँ ये कहीं ना कहीं ठीक है। अब देखिए यहाँ पे भी कुछ इस प्रकार से छूटा हुआ है, तो आप चाहें तो पेन टूल का यूज़ कर सकते हैं, जैसे इसे क्लिक करके। इसमें थोड़ा सा आपका टाइम तो लगेगा ही, बट कहीं ना कहीं अच्छा भी होगा। अगर आप पेन टूल यूज़ करेंगे ना तो कहीं ना कहीं आपका ये वर्क जो है मतलब दिखेगा कि हाँ ये वाकई में वर्क हुआ है इस पर, ठीक है।
फेदर थोड़ा सा आप यूज़ कर सकते हैं चाहें तो, और डिलीट कर दीजिए। अब देखिए कि आपको किस प्रकार से लग रहा है। मैंने ज़्यादा फेदर यूज़ कर दिया था, वन यूज़ कर दिया था इसलिए, बट उतना हमें यूज़ नहीं करना है। समथिंग 0.5 कर दीजिए और इंटर कीजिए, मतलब डिलीट कीजिए। ये देखिए, और नहीं तो बस ऐसे ही डिलीट कर दीजिए। ठीक है, मैंने बिना फेदर के, अब देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलता होगा। तो इस प्रकार से भी जो है आप इन चीज़ों को हटा सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। थोड़ी सी मेहनत तो है, और अगर आपको आसान, बिल्कुल आसान कुछ भी नहीं करना है तो आप चले आइए वेबसाइट पे। मैं अपना नेट कनेक्ट कर लूँ। ओके, तो हमारा नेट कनेक्ट हो गया है। यहाँ पे आपको लिखना है, यहाँ पे आपको लिखना है बीजी रिमूवर। ठीक है, तो हमने बीजी रिमूवर लिखा। पहली जो वेबसाइट है इस पे आएंगे और यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करेंगे और हमने जहाँ कहीं भी वो फाइल रखी है उसे इस प्रकार से आपको अपलोड करना है। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ ही देर में ये अपलोड हो जाएगी। ठीक है, अपलोड होने के बाद एडिट पे मैं क्लिक कर रहा हूँ और ये देखिए, तो हमने जब इसे अपलोड किया और इसे जब हम लोग एडिट भी करेंगे तो देखिएगा कि यहाँ पे कुछ भी नहीं हुआ, बट हमें तो सिर्फ टेक्स्ट चाहिए ना। तो इसके लिए आपको क्या करना है, कुछ भी नहीं, फिर से चलिए क्लोज करते हैं इसे, अपलोड पे आएंगे। उससे पहले हमने जहाँ कहीं भी वो फाइल रखी है ना उस पर जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे और एडिट पे जाएंगे। ठीक है, सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे मैं सेलेक्ट लेके यहाँ पे सिर्फ टेक्स्ट को सिलेक्ट करना चाह रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे क्रॉप कर देंगे, सॉरी कट हो गया, क्रॉप। अब मैं सेव पे जाऊँगा, सेव एज करूँगा और जेपीजी करके इसका मैं नाम देता हूँ 555। ठीक है, मैंने नाम दे दिया 555। अब अगर मैं आपको दिखाऊं अपलोड करके तो देखिए कि क्या होता है। यही है सिग्नेचर। अब देखिए सिर्फ टेक्स्ट ही हमारा आ चुका है। अब डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो वो जो फाइल है हमारी डाउनलोड हो गई है और इसे Photoshop पे अगर मैं लेके आऊँ तो अब देख लीजिए हमें देखने को ये टेक्स्ट सिर्फ मिल रहा है। बट जो मैंने प्रोसेस आपको शुरू में बताया वो टेक्स्ट लिखा हुआ, ये टेक्स्ट लिखा हुआ देख लीजिए, बट आपका कहीं ना कहीं वर्क तो हो ही जाएगा। ओके, आई होप कि ये तीन चार चीज़ें आपको पसंद आई हो। और जैसे कि मैं हमेशा कहता हूं, अगर मेरे वीडियो आप लोग को अच्छे लगते हो तो please subscribe my channel and like and share. Thank you, have fun, bye bye.